नमस्कार, कैसे हैं आप लोग सभी। इस वीडियो में हम जो भी एक्ट्स पास हुए थे, British Rule जब भारत में कर रहा था, जो भी एक्ट्स पास हुआ था उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। इस वीडियो का पहला पार्ट पहले ही आ चुका है, जिसमें हमने रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 को, 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसको हमने डिस्कस किया था। ये पार्ट टू है, इसके अंदर हम Amending Act of 1781 को डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे देखिए अमेंडिंग एक्ट यानी कि ये किसी एक्ट को तो अमेंड कर रहा है, तो किसको करेगा, जो सबसे पहले आया था रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773, इसको इसे अमेंड कर रहा है। तो 1773 का जो एक्ट है वो आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा और कमेंट सेक्शन दोनों में, आप वहाँ से देख सकते हैं 1773 के प्रोविजंस। तो देखिए 1773 में सुप्रीम कोर्ट बनाने का प्रोविजंस मिला, ठीक है, और जो सुप्रीम कोर्ट 1774 में जाकर बना, ठीक है। अब देखिए, लेकिन उस एक्ट में ये डिक्लेयर नहीं किया गया कि सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन कितना होगा, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन कितना होगा, इसीलिए हमें ज़रूरत पड़ती है 1781 का ये अमेंडिंग एक्ट, और इस एक्ट को एक्ट ऑफ सेटलमेंट बोला जाता है। तो एक्ट ऑफ सेटलमेंट क्यों बोला जाता है, तो इसका आंसर ये है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का क्या जुरिस्डिक्शन है उसको ये सेटल कर रही है, इसीलिए इसे एक्ट ऑफ सेटलमेंट हम बोलते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि क्या-क्या समस्या थी। तो देखिए, जब सुप्रीम कोर्ट का प्रोविजन 1773 में था तो वहाँ पे प्रोविजंस जो सुप्रीम कोर्ट का जो जुरिस्डिक्शन है वो क्लियर नहीं था कि ये सुप्रीम कोर्ट ये कलकत्ता के अंदर काम करेगा या पूरे भारत में काम करेगा, ये क्लियर नहीं था, ठीक है। तो इस प्रोविजंस को और बाकी जितने भी प्रोविजंस हैं मैं आपके आगे डिस्कस कर रहा हूँ आपसे। तो देखिए इस एक्ट के जरिए क्या हुआ, 1781 एक्ट के जरिए क्या हुआ। सबसे पहली बात, सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन विद इन कलकत्ता है, यानी कि ये बॉम्बे, मद्रास जैसी प्रोविंसेस में कोई भी अगर मैटर हुआ है तो उसको सुप्रीम कोर्ट में हम नहीं ला सकते हैं, ठीक है, वो विद इन कलकत्ता के लिए है। दूसरा प्रोविजन क्या है कि गवर्नर जनरल या तो सर्वेंट ऑफ द कंपनी या तो जो गवर्नर जनरल के नीचे जो काउंसिल था, ठीक है, इसको एग्जेम्प्ट किया गया, यानी कि अगर ये गवर्नर जनरल या सर्वेंट ऑफ द कंपनी अगर ऑफिशियल ड्यूटी के दौरान अगर कुछ होता है तो ये मैटर सुप्रीम कोर्ट में नहीं आएगा, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या है, तीस, जो रेवेन्यू मैटर है यानी कि टैक्स कलेक्टिंग राइट या जो भी टैक्स कलेक्टिंग डिस्प्यूट होगा वो हम सुप्रीम कोर्ट में लेकर नहीं आएंगे, ठीक है। तो कहाँ लेकर जाएंगे, तो ये प्रोविंशियल कोर्ट में लेकर जा सकते हैं आप, ठीक है। जो भी जैसे बॉम्बे में प्रोविंशियल कोर्ट होगा, यहाँ पे आप बंगाल का है, ये मद्रास और ये बॉम्बे, ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग प्रोविंशियल कोर्ट यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा। तो अब दूसरा चौथा चीज़ ये है कि 1781 का ये एक्ट ने ये डिक्लेयर कर दिया कि मान लीजिए ये जो बंगाल है, कलर चेंज कर लेते हैं, मान लीजिए ये बॉम्बे है, यहाँ से एक कोर्ट है, यहाँ पे प्रोविंशियल कोर्ट है। अब उस कोर्ट ने अपील दे दिया कि नहीं मैं रेफर कर रहा हूँ इस इशू को, तो ये जो अपील फ्रॉम जो प्रोविंशियल कोर्ट है ये हम सुप्रीम कोर्ट में नहीं ले जा सकते, ये अब जाएगी गवर्नर जनरल काउंसिल के पास। तो जो भी अपील था प्रोविंशियल कोर्ट से वो जाएगा गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास, ठीक है। अब देखिए इसके साथ साथ गवर्नर जनरल इन काउंसिल का जो एक और फंक्शन है उस 1781 का जो एक्ट है वो डिक्लेयर करता है, कहता है कि governor general council regulation frame कर सकती है, और रेगुलेशन फ्रेम कर सकती है तो किसके लिए, प्रोविंशियल कोर्ट और प्रोविंस और काउंसिल के लिए। तो प्रोविंशियल कोर्ट तो आप समझ गए, तो प्रोविंशियल काउंसिल क्या होगा, तो देखिए अगर ये बॉम्बे है तो बॉम्बे में क्या होगा, गवर्नर होगा, गवर्नर के नीचे काउंसिल होगा, तो उसी काउंसिल का बात चल रहा है, ठीक है। तो ये था 1781 में जो भी प्रोविजंस थे उसको हमने डिस्कस किया। ये 1781 का जो एक्ट है ये किसको अमेंड कर रहा है, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट को। इसीलिए 1781 का ये जो एक्ट है इसे Amending Act बोला जाता है, और एक्ट ऑफ सेटलमेंट इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन कितना होगा वो ये सेटल करता है, ठीक है। और साथ में बाकी भी है जैसे गवर्नर जनरल काउंसिल का क्या एक्स्ट्रा फंक्शन है वो भी डिस्कस किया इसने। तो देखिए मैं डिटेल में यहाँ से लक्ष्मीकांत का बुक है ये, ठीक है, लक्ष्मीकांत का जो polity का बुक आता है वो बुक है, वो स्क्रीनशॉट आपके सामने है, तो आप डिटेल में देख सकते हैं। पहला पॉइंट गवर्नर जनरल को एग्जेम्प्ट कर दिया और काउंसिल को भी। दूसरा पॉइंट में क्या है कि रेवेन्यू मैटर आप सुप्रीम कोर्ट के पास नहीं लेकर जा सकते हैं। तीसरा पॉइंट क्या, क्या है कि सुप्रीम कोर्ट केवल कलकत्ता तक ही काम करेगी। और चौथा पॉइंट क्या है, जो भी प्रोविंशियल कोर्ट का जो अपील होगा वो आप गवर्नर जनरल इन काउंसिल के पास लेकर जाएंगे। और पांचवा पॉइंट क्या है, तो देखिए पांचवा पॉइंट क्या है कि गवर्नर जनरल को फ्रेम रेगुलेशन फ्रेम करने की प्रोविजंस मिलती है किसके लिए, तो प्रोविंशियल कोर्ट और काउंसिल के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे Pitt's India act of 1784 और बाकी के जो भी एक्ट्स होंगे वो अगले से अगले वीडियो में आएगा। तो देखिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद।